में कहा रहा है, the work done to raise the mass m from the surface of the earth to height h which is equal to the radius of the earth मतबिक m mass go, earth की surface से h height तक उठाने में कितना work done करना पड़ेगा यह हमें बताना है और h किसके equal है, radius of the earth, radius of the earth, मतला हम यहाँ पर क्या दे रहते है, h equal to r, radius of the earth, ठीक, r यहाँ पर हम माल लेते हैं, radius of the earth है, और mass of the earth m है, ठीक ना, तो देखो work done हम कैसे दिकालते है, work done equal to, सीधा साही यह लगा दो, w equal to u final minus u initial, यहाँ पर वो 9th class वाला करीगा मतलगा देना, u equal to mgh, u equal to mgh, मतलग, यह work done equal to mgh, क्योंकि यह तब लगता है, जब g की value constant होती है, ठीक ना, g की value, अगर constant है, तब हम यह लगाएंगे, यहाँ पर object को कहा लेके जा रहे है, अर्थ की radius, जितनी है, अर्थ की radius कितनी है, 6400 km, तो उतनी height पर लेके जाएंगे, तो g की value change होगी, तो g की value जब भी change होती है, तो वहाँ पर energy conservation काम आता है, वहाँ पर सीधा mgh नहीं लगा सकते हैं कि work done equal to mgh, यह 9 समय सा हमने बढ़ा होगा है, w equal to mgh, earth के surface उठागी के-सी hight पर रखना है, वो इसलिए लगबाता है, क्योंकि acceleration due to gravity जो है, वो मतलब 10 km की height तक लगबख same रहती है, ठीक ना, उसके बाद वो vary करना शुरू करती है, और उसमें भी height कितनी है, 6400 km, तो g की value में ज्यादा variation आएगा, ठीक ना, इसलिए मैं यह formula नहीं लगा सकता, सब्सक्राइब के लिए, क्या है, यह गलत है, यह तब लगए का जब g की value constant होगी, तो variable में हम हमें इसा energy conservation apply करेंगे, ठीक ना, अब देखो, अब उसकी potential energy लेख लो दोनों position पर, जब वो surface पर थी तो उसमें initial और जब हम hight पर ले गया तब final, तो जू initial क्या होगी, सर्फिस की अगर हम बात करें, तो object जब surface पर object, radius r, object यहां रख क्यों होगी है, m mass, तो उसकी potential energy का formula क्या होता है, minus g m1 m2 by r, तो minus g m1 यहां पर mass of the earth, mass of object upon radius of the earth, और जब u final की बाद होगी, तो u final कितना हो जाएगा, u final, u final, u final, minus g mm, आगर को distance का है, अगर मैं r height तक इसे अगर मैं उठाता हूँ, तो height तक h equal to r, तो earth के center से कितनी distance हो जाएगी, 2r, ठीक न, earth के center से 2r, तो potential energy फिर लिख लो, यहां पर क्या जाएगा, अब work done equal to क्या होता है, w equal to u final minus u initial, तो u final कितना है, minus g mm by 2r, minus minus g mm by r, g mm by r, यह हो जाएगा हमारा work done, ठीक, minus minus, plus हो जाएगा, ठीक, g mm by r, यह तो constant यह बाहर आजएगा, g mm by r, यह constant है, bracket में क्या बचा है, minus 1 by 2, और यहां पर plus 1 रहेगा, तो 1 minus 1 by 2 इसे लिख सकते हैं, ठीक, gm equal to क्या होता है, gr square, हमने पढ़ा हुआ है, छोटे g और बडे g में relation क्या होता है, gm equal to gr square, ठीक, तो यहां रख देते हैं, gm की जाएगा, तो w equal to क्या हो जाएगा, gr square m by r, 1 by 2, एक r चे एक r और गैंशल, तो w equal to कितना हो जाएगा, mgr by 2, तो कितना वर्गड़न करना पढ़े यहां में, ठीक न, mgr by 2, clear? mgr by 2, option B, कर दो प्राड़ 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 थाल बार्ड़ लूपी